दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इकाई 1 के बारे में, भारतीय समाज में विविधता, असमानता एवं भेदभाव जिसका नाम है। 15 नंबर का दोस्तों आपका ये यूनिट होने वाला है। 15 नंबर के क्वेश्चंस यहाँ से आएंगे तो जाहिर सी बात है कि छोटे क्वेश्चंस भी बनेंगे और बड़े क्वेश्चंस भी यहाँ से बनने वाले हैं। तो हम सभी क्वेश्चन दोस्तों कवर करते हुए चलेंगे और सारे क्वेश्चन दोस्तों इसी Video से आने वाले हैं आपके, तो बिना स्किप किए हुए आपको सब देखना है। तो आइए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है, राजस्थान प्रदेश की विविधता में बारे में उदाहरणों के साथ एक लेख लिखिए। DElEd 2016 में क्वेश्चन आया है और इसके अथवा में जहां बात करें तो राजस्थान की विविधता को स्पष्ट कीजिए। DElEd 2015 में क्वेश्चन आया है दोस्तों, 15 और 16 में आया है, मतलब क्वेश्चन रिपीट काफ़ी होते हैं, तो आप पिछले साल के पेपर ज़रूर देख लें। हमारे चैनल पर जाएंगे आप तो प्लेलिस्ट में सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे, तो वहां से आप एक बार उनको ज़रूर देख लें। तो आइए देखते हैं राजस्थान की विविधता को स्पष्ट करते हैं। भौगोलिक और सांस्कृतिक दृष्टि से राजस्थान को कई भागों में बांटा जा सकता है। भूगोलविद मरु मेल माल के नाम से इस राज्य के तीन प्रमुख हिस्सों में फर्क करते हैं। मरु यानी पश्चिमी राजस्थान के मरुस्थल, मेरू यानी अरावली पर्वतमाला के हिस्से तथा माल यानी पूर्वी राजस्थान के मैदानी व पठारी हिस्से। इन तीनों भागों में भौगोलिक अंतर के कारण जीवन यापन के तरीकों और संभावनाओं में अंतर आ जाता है। इसी तरह सांस्कृतिक दृष्टि से मारवाड़, मेवाड़, वागड़, हाड़ौती, शेखावाटी, मेवात आदि अनेक क्षेत्रों को पहचान सकते हैं। इनमें खान भाषा, खानपान, संस्कृति व सामाजिक ढांचों व रीति रिवाजों में काफ़ी अंतर है। इन क्षेत्रों के अंदर भी अनेक छोटे समुदाय रहते हैं जो एक वृहद समाज के अंतर्गत होते हुए भी अपनी विशिष्ट संस्कृति और धर्म का अनुकरण करते हैं। सदियों में सदियों से साथ रहने के कारण अलग धर्म के होने के बावजूद लोगों के रीति रिवाजों, धार्मिक विश्वासों आदि पर एक दूसरे का प्रभाव है। अब देखते हैं दोस्तों प्रश्न नंबर 2, भारतीय समाज में भाषाई विविधता के स्वरूप को स्पष्ट करना है। DElEd 2018 में क्वेश्चन आया हुआ है दोस्तों, तो इस बार भी दोस्तों इस क्वेश्चन के आने के पूरे चांसेस बन रहे हैं। तो जी ए पियर्सन ने सर्वेक्षण करके पता लगाया कि भारत में एक सौ उन्यासी भाषाएं तथा 544 बोलियां बोली जाती है। दूसरी ओर 1971 की जनगणना में जनगणना में सोलह सौ बावन भाषाएं रिपोर्ट की गई जो मातृभाषा के रूप में बोली जाती है। यह सभी भाषाएं समान रूप से भारत में सब स्थानों पर नहीं बोली जाती। इनमें कुछ जनजातीय भाषाएं कुछ जनसंख्या के 1% से भी कम लोगों द्वारा बोली जाती है। स्पष्ट है कि भारत में कितनी अधिक भाषाई विविधता है।
भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में केवल 22 भाषाएं ही अनुसूचीबद्ध है। यह भाषाएं असमिया, बंगला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, सिंधी, तमिल, तेलुगु, बोडो, डोगरी, कोंकणी, मैथिली, मणिपुरी, नेपाली, संस्कृत, संथाली और उर्दू है। इन 22 भाषाओं में हिंदी हमारी कुल जनसंख्या के इकतालीस पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत व्यक्तियों द्वारा बोली जाती है। बंगला, तेलुगु और मराठी क्रमशः आठ पॉइंट दस, सात पॉइंट उन्नीस और छः पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत द्वारा तथा तमिल और उर्दू क्रमशः पाँच पॉइंट इक्यानवे और पाँच पॉइंट जीरो एक प्रतिशत जनसंख्या द्वारा बोली जाती है। शेष भाषाएं पाँच प्रतिशत से भी कम जनसंख्या द्वारा बोली जाती है। उपयुक्त संवैधानिक मान्यताएं प्राप्त भाषाएं दो भाषा परिवारों की है, भारतीय आर्य तथा द्रविड़। मलयालम, कन्नड़, तमिल और तेलुगु चार प्रमुख द्रविड़ भाषाएं हैं। आर्य परिवार की भाषाएं भारत की कुल जनसंख्या के पिछहत्तर प्रतिशत व्यक्तियों द्वारा बोली जाती है, जबकि द्रविड़ परिवार की भाषाएं बीस प्रतिशत जनसंख्या द्वारा ही बोली जाती है। इस भाषाई विविधता के होते हुए भी हमारे बीच एक संपर्क भाषा रही है, यद्यपि समय समय पर इसमें भिन्नताएं पाई जाती रही है। प्राचीन काल में हमारे बीच, हमारे देश में संस्कृत संपर्क भाषा थी। मध्यकाल में अरबी तथा फारसी आई तथा वर्तमान समय में हमारे बीच हिंदी और अंग्रेजी राजकीय भाषाएं हैं। अगला प्रश्न देखते हैं इंपॉर्टेंट, उच्च स्तरीय वर्ग के बालकों का बचपन कैसा होता है? तो इसके में बात करते हैं हम, उच्च स्तरीय वर्ग आर्थिक दृष्टि से श्रेष्ठ रहता है। इस वर्ग के बालकों का बचपन सुव्यवस्थित देखभाल में व्यतीत होता है। सही बात है। ऐसे बालक अच्छे संस्कार ग्रहण करते हैं तथा अच्छे विद्यालयों में पढ़ते हैं। इनका रहन सहन व खान पान अच्छा रहता है। इनका विकास अच्छी तरह से होता है। समाजीकरण की दिशा में ऐसे बालक आगे रहते हैं क्योंकि जीवन के हर क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए इन्हें सभी सुविधाएं, सुख सुविधाएं जो सुविधा से उपलब्ध हो जाती है। अगला प्रश्न देखेंगे हम, निम्न वर्ग के बालकों का बचपन कैसा होता है। अभी हमने देखा उच्च वर्ग का, अब देखते हैं निम्न वर्ग का। निम्न वर्ग में सर्वहारा श्रमिक, दैनिक वेतन भोगी व घुमक्कड़, गाडोलिया, लुहार व अन्य श्रमिक आते हैं। ये व्यक्ति प्राय रोजगार के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते रहते हैं। इन इस वर्ग के बालकों का बचपन सबसे अलग होता है। इन्हें औपचारिक शिक्षा प्राप्त नहीं होती, परंतु अनौपचारिक शिक्षा में ये लोग अपने ये लोग अपने माता-पिता के पुश्तैनी काम को भली भांति ही सीख जाते हैं। लोहार का बच्चा लोहे की वस्तुओं को बनाना सीख जाता है और नगीने तराशने वाला अच्छा जौहरी बन जाता है। पुश्तैनी हस्तकारी करने वालों के लिए के लड़के ये कलात्मक सीख लेते हैं।
अब अगले प्रश्न की जहां हम बात करें तो अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, तो घुमक्कड़ समुदायों के लोगों का समाजीकरण और शिक्षा पर प्रकाश डालिए। घुमक्कड़ लोगों का समाजीकरण किस प्रकार होता है, उनकी शिक्षा जो औपचारिक उनको शिक्षा नहीं मिल पाती और अनौपचारिक शिक्षा किस प्रकार उनको प्राप्त होती है, उस बारे में हमें इसमें चर्चा करेंगे। तो डीएलएड 2015 में दोस्तों क्वेश्चन आया है और इस बार आने के पूरे पूरे इस क्वेश्चन के चांसेस बन रहे हैं। हमारे वर्षों से हजारों हजारों वर्षों से राजस्थान में घुमक्कड़ समुदाय विचरते आए हैं। पशुपालन काम के लिए तरह जगह जगह जाना, वर्षा की कमी के कारण जीविका की तलाश में पलायन करना, विशिष्ट सेवा करने के लिए जगह जगह जाना आदि के चलते लोग घुमक्कड़ जीवन बिताते रहे हैं। ये लोग सदियों से हमारे प्रदेश की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने, सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने, संस्कृति को संवारने व उसे लोकप्रिय बनाने में लगे हैं। लेकिन आज इनमें से कई लोगों की जीविका खतरे में है और वे वैकल्पिक जीविका की तलाश में हैं। घुमक्कड़ समुदायों का समाजीकरण की जहां बात करें तो इनके छोटे बच्चे प्रारंभ से अपने माता पिता व रिश्तेदारों का दिन रात काम करते हुए देखते हैं। छुटपन से ही वे खेलों में उनकी नकल करते और छोटे छोटे औजारों को बनाना व सुधारना सीखते हैं। अभिभावक अपने बच्चों को हमेशा इसी तरह के काम करने के लिए उत्साहित करता है और जब वे, वे खुद से ये काम करते हैं अपने बच्चों को भी उस काम में शामिल कर लेते हैं। इसी प्रकार जब वे पशु मेलों में जाते हैं तब वे अपने बच्चों को खासकर लड़कों को साथ ले जाते हैं। बच्चे लगातार पशु लेन देन का अवलोकन करते हैं और विविध तरह के बैलों के लक्षणों को भी समझने लगते हैं, जिसमें से एक जिसमें से इस धंधे की कई बारीकियां पकड़ लेते हैं। इस प्रकार नकल करते हुए बच्चे अपने समुदाय के पारंपरिक पेशे सीख जाते हैं। इसके अलावा लड़के व लड़कियां रोजमर्रा के काम से संबंधित बातों, खासकर महिला पुरुष कार्य विभाजन के बारे में अनौपचारिक शिक्षा प्राप्त करते हैं। लड़कियां खाना बनाने, कपड़े सिलने, छोटे बच्चों को संभालने जैसे काम सीखती है और लड़के बैलों को संभालते हैं। बच्चे धार्मिक विश्वासों, रीति रिवाजों व अन्य सांस्कृतिक परंपराओं को हर ऐसी गतिविधि के दर्शक बनकर सीखते हैं। घुमक्कड़ समुदायों को घुमक्कड़ समुदायों की लोक संस्कृति में गीतों, पहेलियों, लोक व धार्मिक कथाओं की भरमार है। वृद्ध लोग अक्सर धार्मिक कथाएं व गीत गाते हैं। कम वयस्क पुरुष और महिला और युवा नए गीत, दोहे और कहानियां रचते हैं, जिनमें उनके समुदाय के रहन सहन व आचार विचार पर जोर दिया जाता है। इस प्रकार घुमक्कड़ समुदायों के बच्चों में समाजीकरण अन्य समुदायों के बच्चों से भिन्न होता है।
अब देखते हैं घुमक्कड़ समुदाय में शिक्षा। तो घुमक्कड़ समुदाय के लोगों में वर्तमान में स्थायी रूप से रहने की प्रवृत्ति बढ़ रही है, जिसके कारण कई परिवारों के बच्चे आसपास के विद्यालयों में जाते हैं। हालांकि अब भी इस समुदाय के अनेक परिवार आज भी घुमक्कड़ जीवन व्यतीत कर रहे हैं। इन परिवारों के बच्चे अभी भी शिक्षा के दायरे से बाहर हैं। इस समुदाय के में पारंपरिक जीवन के लिए जरूरी शिक्षा यह समाज अनायास ही अनौपचारिक तरीकों से अपने बच्चों को देता था। खेती में आ रहे बदलावों के कारण पारंपरिक औजारों तथा बैलों की मांग कम होती जा रही है। हालांकि उनकी शिक्षा जीवन से कटी हुई नहीं थी, लेकिन समय के साथ पारंपरिक पेशे लुप्त होते जा रहे हैं तो उन्हें जीविका के लिए नए मौके खोजने पड़ रहे हैं। इसमें शिक्षा इनका संबल बन सकती है। अतः ऐसे समुदायों में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए विशिष्ट योजनाएं चलाने की आवश्यकता है। अब देखते हैं बचपन को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। तो पहला कारक है माता-पिता की आर्थिक स्थिति एवं सामाजिक स्थिति बचपन को प्रभावित करती है। नंबर दो पर है माता-पिता का शिक्षित व अशिक्षित होना भी बचपन को प्रभावित करता है। शिक्षित माता-पिता बच्चे बालकों को अच्छे संस्कार देते हैं। नंबर तीन की जहाँ बात करें तो माता-पिता की आर्थिक स्थिति अच्छी होने पर बालक का रहन-सहन अच्छा रहता है तथा उसे आवश्यकता पड़ने पर चिकित्सा उपलब्ध हो जाती है, यानी कि स्वास्थ्य अच्छा होता है। नंबर चार की जहाँ बात करें तो सौतेली माँ और एकल परिवार के बच्चों का बचपन भी संस्कारहीन रहता है। नंबर पाँच है परिवार में यदि बच्चे कम हैं और उनका बचपन अच्छा व्यतीत होता है, अधिक बच्चों में माता-पिता सभी बच्चों पर अधिक ध्यान नहीं दे सकते। अगला प्रश्न देखते हैं औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा में क्या अंतर है। अभी हम अनौपचारिक शिक्षा की बात कर रहे थे कि घुमक्कड़ जो व्यक्ति होते हैं, घुमक्कड़ जो बच्चे होते हैं वो शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाते। तो अब हम देखेंगे औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा में अंतर क्या होता है। तो औपचारिक शिक्षा नियम पूर्वक व तरीके से संपन्न होती है। अनौपचारिक शिक्षा प्राय घरों में परंपरागत रूप से स्वतः पुश्तैनी धंधों में ही दी जा सकती है। कठपुतली बनाने वाले गाडोलिया लुहार, ग्रामीण क्षेत्रों के कर्मकांठी पंडित, लोक नर्तक आदि औपचारिक शिक्षा में दक्षता प्राप्त कर जीविका कमाते हैं, श्रम करते हैं, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते, अपने निवास स्थान से रोजगार के लिए दूर दूर जाते हैं, पारिवारिक कामकाज के लिए अपने गांव आते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं सामाजिक विविधता। सामाजिक विविधता जीवन को समृद्ध करने के साथ साथ अनेक चुनौतियां पेश करती है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? इस स्थिति में शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए? अब आपको शिक्षक होते हुए कल्पना करनी है तो इसका हम राइट आंसर दे सकते हैं। एक दृष्टि से सामाजिक विविधता हम सबके जीवन को समृद्ध करती है। खान पान, विचार, कपड़े, भाषा आदि हम एक दूसरे से सीखते हैं, जो अच्छा लगता है या उपयोगी हो लगता है उसे अपनाते हैं। सही बात है। हमारे सामने सोचने व अनुभव के नए दरवाजे खुल जाते हैं, लेकिन एक और दृष्टि से विविधता हमारे सामने कई चुनौतियाँ भी पेश करती है। विविधता को निभाना आसान नहीं है। अलग विचार और रीति रिवाज बाल बालों को समझ पाना और उन्हें स्वीकार कर पाना उनके जीवन के लिए ज़रूरी व्यवस्थाएँ बनाना आसान नहीं है। लेकिन आज के युग में हर तरह के विचार लोग समान पूंजी की बेरोक टोक दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक आने जाने की छूट है। अतः बुद्धिमत्ता इसी में है कि हम विविधता का लाभ उठाएँ और उसे संभव बनाने के लिए ज़रूरी प्रयास भी करें। इस प्रक्रिया में विविध समुदायों के बारे में पूर्वाग्रह और रूढ़िबद्ध धारणाओं से उबरने का प्रयास करना होगा। अगला जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, भारत में रंग रूप, संस्कृति, भाषा और धर्म के आधार पर पाई जाने वाली विविधताओं का विवेचन कीजिए। डी एल एड दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन आया हुआ है और इस बार आने के दोस्तों पूरे पूरे इस क्वेश्चन के चांसेस बन रहे हैं। तो आइए देखते हैं भारत में पाई जाने वाली विविधता या फिर सामाजिक विविधता। आज भारतीय समाज की संरचना और उसके संबंधों की सबसे बड़ी विशेषता उसका गौरवपूर्ण स्वरूप है। इसके स्वरूप का सबसे बड़ा आधार एकता में विविधता और विविधता में एकता है। भारतीय समाज की संरचना विविधताओं के योग से हुई है। इनमें अनेक जातियाँ, अनेक संस्कृतियाँ, अनेक धर्म और अनेक सामाजिक वर्ग हैं। इसका कारण यह है कि भारत में समय समय पर अनेक विदेशी जातियाँ आई और उनके आने का कारण चाहे कुछ भी रहा हो, लेकिन भारतीय समाज ने उनको अपने में समाने का और आत्मसात करने का पूर्ण अवसर दिया और अपने मूलभूत स्वरूप को विकृत नहीं होने दिया। नंबर एक देखते हैं रंगरूप एवं संस्कृति के आधार पर विविधता। भारत में रंगरूप के आधार पर भी व्यापक विविधता पाई जाती है। यहाँ उत्तर भारत के लोगों को रंग गोरा या गेहुआ होता है और वहीं दक्षिण भारत के लोग अपेक्षाकृत काले होते हैं। अगर हम देश की संस्कृतियों का विचार से अध्ययन करते हैं तो हमें ज्ञात होता है कि मूल रूप से भारत में दो संस्कृतियों का अस्तित्व था, आर्य और द्रविड़, जहां हमने अभी थोड़ी देर पहले बात करी। इन दोनों का वैदिक धर्म था और यहीं पर बस गए, है ना। तो वे अपने साथ जो संस्कृति लाए उसे इस्लामी संस्कृति के नाम से जाना जाता है। मुसलमानों ने भारतवर्ष में 500 सालों तक राज्य किया और उन इसके परिणाम स्वरूप इस्लामी संस्कृति इस देश में पर्याप्त रूप से प्रचार और प्रसार किया। इसके बाद भारत 200 वर्षों तक अंग्रेजों का गुलाम रहा और इन अंग्रेजों ने यूरोपियन संस्कृति का प्रचार और प्रसार किया और हमारे देश के उच्च वर्ग में आज भी इस संस्कृति की अप्रत्यक्ष रूप से छाप दिखाई देती है। नंबर दो पर है भाषाई विविधता। इस देश में एक भाषा न होकर अनेक भाषाओं का आपसी बातचीत में विचारों के आदान प्रदान में प्रयोग होता है। यह ठीक है कि देश की राष्ट्रभाषा हिंदी है, लेकिन सभी भारतवासी मौखिक रूप से या लिखित रूप से हिंदी भाषा का प्रयोग नहीं करते। वे अपनी मातृभाषा का सहारा लेते हैं या अपनी क्षेत्रीय भाषा का। भारत देश में कुछ कुल मिलाकर लगभग 106 भाषाओं का प्रयोग होता है। धार्मिक विविधता देखते हैं तो भारत समाज की सबसे बड़ी विशेषता यह रही है कि यह उदार राष्ट्र के रूप में फला फूला है, क्योंकि सहनशीलता इस राष्ट्र का सबसे बड़ा गुण है। इस देश की महानता का हमें इस बात से स्पष्ट पता चल जाता है कि इस देश में अनेक धर्मों का जन्म हुआ। विदेशी धर्मों को भी इस देश में फलने फूलने का शुभ अवसर प्राप्त हुआ। मुख्य रूप से भारत में चार धर्म हिंदू, इस्लाम, ईसाई और पारसी धर्म हैं। यह सभी धर्म की उप संप्रदायों में विभाजित है, जैसे कि हिंदू धर्म में जैन, बौद्ध, सनातनी, आर्य समाजी, सिख, इस्लाम में शिया और सुन्नी और ईसाई धर्म में प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक। हिंदू धर्म में उप संप्रदायों में अनेक आगे उप संप्रदाय हैं। यह सब कुछ देखते हुए कहा जा सकता है कि यह सब कुछ देखते हुए हम कह सकते हैं कि भारत देश की भारत देश ही संसार में ऐसा देश है जहाँ पर धार्मिक संप्रदायों का ताना बाना बुना जा रहा है। धर्म और वर्ग संघर्ष हमारे देश में होता रहता है और यह इस राष्ट्र का सबसे बड़ी कमजोरी है जिसकी शिक्षा के द्वारा ही दूर किया जा सकता है। तो उसके लिए शिक्षा का होना ज़रूरी है। अगला जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, समाज से क्या आशय है? समाज की आवश्यकता एवं महत्व पर प्रकाश डालते हुए भारतीय समाज में विविधता की चर्चा करनी है। डी एल एड दो हज़ार सोलह में क्वेश्चन आया है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। समाज का अर्थ व्यक्तियों के एक बड़े समूह को समाज कहते हैं, जिसके सदस्य निश्चित उद्देश्य से परस्पर मिलकर रहते हैं, एक दूसरे की सहायता करते हैं, सुख दुख में एक दूसरे के काम आते हैं, एक दूसरे से परस्पर लगाव या आत्मीयता रखते हैं। आगे देखते हैं समाज की आवश्यकता एवं महत्व क्या है। तो रूसो के अनुसार मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, वह समाज के बिना रह ही नहीं सकता। हर व्यक्ति समाज पर निर्भर रहता है, समाज व्यक्ति के काम आता है। यद्यपि समाज व्यक्तियों से मिलकर ही बना होता है और व्यक्ति समाज की एक इकाई है, फिर भी समाज की छत्र छाया में ही उसको संतुष्टि मिलती है। कदम कदम पर उसको समाज की आवश्यकता रहती है। समाज के लिए जितना व्यक्ति महत्वपूर्ण है, उतना ही व्यक्ति के लिए समाज महत्वपूर्ण है।
भारतीय समाज में विविधता की जहाँ हम बात करें तो भारत में सदियों से नाना प्रकार के लोग आकर बसते रहे हैं और हर जिले या गांव में इस बात का प्रभाव देखा जा सकता है। यहाँ हर क्षेत्र में अनगिनत समुदाय हैं जिनकी अपनी विशिष्ट भाषा, धर्म, संस्कृति, रहन सहन आदि हैं। समुदाय के अंदर भी विविध प्रकार के परिवार और उनके बीच अंतर होता है। हर इंसान दूसरे से अलग और अनूठा होता है, जिसकी रुचियां, क्षमताएं, उद्देश्य, अनुभव सब कुछ अलग अलग होते हैं। यह विविधता हमारे जीवन को समृद्ध करती है। भौगोलिक, आर्थिक और सांस्कृतिक दृष्टि से विविधता लिए हुए हमारा देश यही मायने में विशिष्ट है। विविध प्रकार से धर्म, विचार, रहन सहन के तरीके, बोली भाषाओं और खान पान पहनावे का अंतर भारतीय समाज की विविधता में एकता का सूचक है। सदियों से साथ रहने के कारण लोगों के रीति रिवाज, धार्मिक विश्वासों पर एक दूसरे का प्रभाव रहा है। यही भारत की पहचान है और भारतीय जनता का संबल है। अगला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, राजस्थान में रहने वाले विभिन्न वर्ग के बच्चों के बचपन में देखी जाने वाली विविधता को स्पष्ट कीजिए। तो बचपन में विविधता को हम देखते हैं। बचपन में विविधता अनेक रूपों में दृष्टिगोचर होती रही है। उदाहरण के लिए राजस्थान में अनेक जाति, प्रजाति व समाज के लोग रहते हैं। उनके समान उनके सामान्य जनजीवन में काफ़ी अंतर है। परिवर्तन, विविधता, असमानता प्राकृतिक नियम है, परंतु प्राय देखा जाता है कि सामाजिक जीवन में भेदभाव जातिगत आधार पर नहीं बल्कि आर्थिक आधार पर होते हैं। समाज में उच्च, मध्यम तथा निम्न वर्ग के रूप में तीन वर्ग पाए जाते हैं। परिवार में बालक बाल बच्चे सभी वर्ग में होते हैं, परंतु सामाजिक व शैक्षिक दृष्टि से उनके बचपन में काफ़ी विविधताएं होती है, जो कि हमने अभी थोड़ी देर पहले देखी थी, है ना। तो उस वर्ग के बच्चों का बचपन तो सबसे पृथक रहता है। वे बालक उच्च स्तरीय निजी विद्यालय में पढ़ते हैं। उच्च स्तरीय वर्ग के बच्चों का बचपन व पोषण स्तरीय होता है, उच्च स्तरीय होता है। स्वास्थ्य की दृष्टि से उनकी देखभाल अच्छी होती है। अपने देश या विदेश में उच्च स्तरीय शिक्षण संस्थानों में उनका अध्ययन कराया जाता है। ऐसे बाल बालक बचपन में अच्छे संस्कार ग्रहण करते हैं तथा विद्यालयी शिक्षा के साथ साथ खेलकूद करना आदि का भी शिक्षण प्राप्त करके अपने जीवन का विकास करते हैं। इनका गामक विकास भी तीव्र होता है। समाजीकरण की दशा में ऐसे बालक आगे रहते हैं, क्योंकि जीवन के हर क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए उन्हें सभी प्रकार की सुविधाएं, मार्गदर्शन उपलब्ध हो जाते हैं। उच्च वर्गीय व्यक्ति अपने सामाजिक नियमों का अनुसरण करने के लिए बाध्य नहीं है। उनकी संस्कृति प्राय पृथक ही रहती है। सही भी है।
उनकी संस्कृति प्राय पृथक ही रहती है। सही भी है, समर्थ को नहीं दोष गुनसाई, कहावत है। मध्यम वर्गीय व्यक्तियों के लिए आर्थिक संसाधन पूरी तरह उपलब्ध नहीं हो पाते। अपने सीमित संसाधनों से ही वे अपने बच्चों का लालन पालन करते हैं, सामाजिक परंपराओं का भी निर्वाह करते हैं। सांस्कृतिक परंपराएं मध्यम वर्गीय व्यक्ति ही विशेषकर आगे बढ़ाते हैं। मध्यम वर्गीय बच्चों का बचपन समाज की मुख्य धारा के अनुकूल होता है। इस वर्ग के व्यक्तियों की आर्थिक स्थिति सामान्यतः मध्यम स्तरीय की होती है। अतः इस वर्ग के लोगों का रहन सहन, खान पान, पहनावा सामान्य ही होता है। इस वर्ग के व्यक्ति अपने बालकों का पोषण मध्यम स्तरीय ढंग से ही करते हैं। इन्हें सरकारी या सामान्य स्तरीय गैर सरकारी स्कूलों में ही पढ़ाते हैं। खेलकूद व मनोरंजन के साधन भी सस्ते व सामान्य स्तरीय होते हैं। इसी वर्ग के बालक जो प्रतिभावान होते हैं वे सभी क्षेत्रों में अपना वर्चस्व रखते हैं तथा समाज के प्रत्येक क्षेत्र में कार्य करते हुए अपनी सामाजिक व सांस्कृतिक परंपराओं को आगे बढ़ाते हैं। प्राय देखा जाता है कि प्राय देखा जाता है कि मध्यम वर्गीय बालकों का बचपन स्वास्थ्य व अध्ययन की दृष्टि से श्रेष्ठ होता है। ऐसे बालकों का गामक व सामाजिक विकास तीव्र होता है। इस वर्ग के बालक अधिगम दृष्टि से अधिक परिपक्व, कुशाग्र बुद्धि के होते हैं। सामाजिक सर्वेक्षण से पता चलता है कि शिक्षा, साहित्य, व्यापार, तकनीकी तथा प्रशासनिक क्षेत्र के मध्यम वर्गीय बालक आगे आते हैं। ऐसे बालकों का नैतिक विकास भी अच्छा होता है तथा वे दुर्व्यसनों से दूर रहते हैं। निम्न वर्ग में सर्वहारा, श्रमिक व दैनिक वेतनभोगी व्यक्ति आते हैं। ऐसे लोगों की आय सीमित होती है तथा संसाधन भी सीमित होते हैं। घुमक्कड़ व पशुपालन करने वाले लोग एक स्थान पर टिक नहीं सकते। इसी उनकी आय भी निश्चित नहीं होती है। कभी अच्छी आय तो हो जाती है तो कई दिनों तक बिना मजदूरी के ही रहते हैं। कुछ लोग अपने परिवार से दूर जाकर मजदूरी करते हैं। इस वर्ग के बालकों का बचपन सबसे अलग होता है। इनका पालन पोषण भी उचित रूप से नहीं हो पाता। जलवायु के अनुसार पहनने को न वस्त्र मिलते हैं और न ही अच्छा पौष्टिक खाना उनको प्रोवाइड हो पाता है। तो अध्ययन की दृष्टि से अच्छा विद्यालय तो क्या सरकारी स्कूल भी उपलब्ध नहीं हो पाता। इस वर्ग के बालक पूर्ण स्वस्थ भी नहीं रहते हैं। सामाजिक क्षेत्र से अलग रहने के कारण इनका समाजीकरण भी नहीं होता है। अनुसूचित जाति व आदिवासी जातियों के बालकों का बचपन विकास की धारा से काफ़ी पीछे रहता है। विविधता में नकारात्मक व सकारात्मक पक्ष देखते हैं। एक दृष्टि से सामाजिक विविधता हम सबके जीवन को समृद्ध करती है। खान पान, विचार, कपड़े, भाषा आदि हम एक दूसरे से सीखते हैं और जो अच्छा लगता है वह या उपयोगी लगता है उसे अपनाते हैं। हमारे सामने सोचने व अनुभव के नए दरवाजे खुल जाते हैं, लेकिन एक और दृष्टि से विविधता हमारे सामने कई चुनौतियाँ भी पेश करती है। विविधता को निभाना आसान नहीं है। अलग विचार और रीति रिवाज वालों को समझ पाना और उन्हें स्वीकार कर पाना और उनके जीवन के लिए ज़रूरी व्यवस्थाएँ बनाना आसान नहीं है। लेकिन आज के युग में हर तरह के विचार लोग समान पूंजी की बेरोकटोक दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक जाने की छूट है तथा बुद्धिमत्ता इसी में है कि हम विविधता का लाभ उठाएं और उसे संभव बनाने के भरपूर प्रयास करें। इस प्रक्रिया में विविध समुदायों के बारे में पूर्वाग्रह, रूढ़िवादी धारणाओं से उबरने का प्रयास करना होगा। दोस्तों आपके एग्जाम पैटर्न और सिलेबस पैटर्न को देखते हुए ये सारे प्रश्न मैंने चूज करे हैं। आपके जो एग्जाम में दोस्तों इन्हीं में से क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आप इनको अच्छी तरह से याद कर लें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें।